नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का Technical मंच के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी देख ही रहे हो, कल इवनिंग से क्या है, ये जो नोटिस है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है अलग अलग ग्रुप के अंदर, व्हाट्सअप ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है, फेसबुक है, ठीक है। तो इसके बारे में चर्चा करेंगे आखिर ये क्यों हुआ, ठीक है, ज्वाइनिंग पर इतना ये जो है होल्ड क्यों रखा गया, इस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए पहले इस नोटिस के बारे में देख लेते हैं क्या कुछ दिया हुआ है। सबसे पहले आप सभी ने इसलिए देख लिया होगा कि कर्मचारी चयन आयोग ने क्या है, बिजली वितरण निगम को यहाँ पर क्या है भेजा है और इसके अंदर क्या दे रखा है वहाँ बात देखिए। विज्ञापन के विरुद्ध सहायक लाइनमैन के पद के लिए कार्यग्रहण को होल्ड पर रखा जाएगा, ठीक है। नंबर दे रखा है ग्यारह स्लैश दो हज़ार उन्नीस, कैटेगरी नंबर है इसका इक्कीस, ठीक है। कृपया इस कार्यालय के पत्र, ठीक है, एच एस एस सी जो है वो कॉन्फिडेंशियल लिखा हुआ है, ठीक है, सिफारिश इतनी है, नंबर इनका दे रखा है। यह सूचित किया जाता है कि आयोग ने सहायक लाइनमैन के अधिवक्ता के पद के लिए कुल चौदह सौ सत्ताईस उम्मीदवारों की सिफारिश की है, ठीक है। उसके अंदर क्या नंबर दिया हुआ है ग्यारह स्लैश दो हज़ार उन्नीस, कैटेगरी नंबर है इक्कीस। ऊपर संदर्भित पत्र के अनुसार, ठीक है, ये बात लिख दी। उसके बाद दो नंबर बात देखिए क्या है, आपसे अनुरोध है कि आयोग से अगली सूचना मिलने तक लंबित मुकदमेबाजी के कारण, ठीक है, कार्यालय को रोक रखा जाए और किसी भी उम्मीदवारों की नियुक्ति न दी जाए, ठीक है। ये इन्होंने किसने बोला, ये बोला है एच एस एस सी ने बोला है U H B N L department को, ठीक है ना। इसके बारे में आराम से चर्चा करते हैं, सुनो ध्यान से। ये एक लेटर इनका क्या है, इंग्लिश में भी दे रखा है, इंग्लिश वर्जन भी है, ठीक है। इसमें भी आप देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, joining to be kept on hold for the post of assistant lineman against advertisement number, ठीक है, ये दे रखा है। उसके बाद इन्होंने बस वही बात सेम इसके अंदर लिख रखी है कि जब तक हम ना बोलें तब तक आप इनको क्या है ज्वाइनिंग नहीं देनी है। ये कौन बोलेगा, ये बोलेगा एच एस एस सी, किसको, U H B V N L department को, ठीक है ना। इसका सबसे बड़ा कारण क्या रहा, ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ कारण क्या रहा। कारण आप सभी को पता है कि जो आंसर की अभी इन्होंने रिलीज़ की थी, ठीक है ना, जो आंसर की रिलीज़ की थी, आंसर की के अंदर काफ़ी ज़्यादा खामियां पाई गई है, ठीक है। बार बार बच्चे क्या है H S S C office जा रहे हैं, H S S C chairman sir से मिल रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या है इस चीज़ को अपने संज्ञान में लेते हुए उन्होंने यही बोला है फिर लास्ट में आके कि एक बार क्या है हम अपनी तरफ से चेक कर लेते हैं आंसर की के अंदर कोई गड़बड़ी है, अगर गड़बड़ी हुई तो हम क्या आंसर की दोबारा रिलीज़ करेंगे और अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो रिज़ल्ट जो है वो भी रिवाइज हो सकता है, ठीक है ना। ये बात बोली है किसने, चेयरमैन सर ने।
अब मान लीजिए अगर इनको अभी ज्वाइनिंग दे देते हैं, बायोमेट्रिक चल रहा है, आप सभी को पता है, बायोमेट्रिक कल कंप्लीट हो गया था। अब बायोमेट्रिक कंप्लीट होने के बाद अगर इन साथियों की ज्वाइनिंग भी हो जाती, ठीक है ना, तो वो सेम खेल होता किसके जैसा, आप सभी डर ही रहे हो उस चीज़ से कि क्लर्क वाला सेम खेला हो जाता है इसके अंदर भी, ठीक है। तो इससे बचने के लिए, क्योंकि अभी आपने देखा होगा HSSC के ऊपर क्या है, क्लर्क वाला जो सेम केस है, क्लर्क का जो ये रिजल्ट के बारे चल रही है, बातें चल रही है, तो उस पर क्या हुआ, इन पर जुर्माना वगैरह की बात चल रही है, HSSC पर जुर्माना भी लगेगा, ठीक है। आपने सुना होगा 16 करोड़ का जुर्माना की बात चल रही है, ठीक है। तो इससे बचने के लिए इन्होंने क्या क्या किया, एक बार ज्वाइनिंग लेट हो जाएगी, क्या दिक्कत है, ज्वाइनिंग लेट हो जाएगी, लेकिन रिजल्ट तो एकदम फेयर आएगा। और मैं तो बिल्कुल यही बोलता हूँ सभी साथियों को भी, ठीक है, एक बार जो रिजल्ट है वो अच्छे तरीके से आ जाए, जिसके ऊपर कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है, भविष्य में कोई दिक्कत ना हो, उस टाइप का रिजल्ट आ जाएगा, तब आपको क्या है बिल्कुल सेफ रहोगे, किसी प्रकार का आपको क्या दिक्कत नहीं होने वाली है। फिर अगर अभी आपको ज्वाइनिंग दे देते तो आपको कन्फर्म पता था अभी आंसर की में गड़बड़ है, जिनका सिलेक्शन हो रखा है उनके भी माइंड में यही चल रहा था सर कहीं इसका रिजल्ट रिवाइज ना हो जाए, उनको डर था इस चीज़ का, ठीक है। तो उस चीज़ को क्लियर करने के लिए क्या है, इन्होंने HSSC ने बोला है भी अभी एक बार क्या है आप ज्वाइनिंग मत देना इनको, जब तक हम अपनी तरफ से क्या है पूरा क्लियर कट आपको नहीं बता दें कि ये जो हमारे पास रिजल्ट है वो फाइनल है, अब आप ज्वाइनिंग दीजिए, तब वो क्या है आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। और ये पूरा प्रोसेस टाइम नहीं लगेगा इसमें, मैं आपको कंफर्म बता दूं, इस पूरे प्रोसेस में कोई भी टाइम नहीं लगेगा, ये मान के चलिए, ठीक है। इस महीने के अंदर जो रिजल्ट है या फिर रिवाइज आंसर की है वो आ जाएगी, ठीक है, और नेक्स्ट मंथ आपकी क्या है ज्वाइनिंग भी हो जाएगी, ठीक है। तो जिन साथियों का सिलेक्शन हो गया है, ठीक है, वो उनको भी घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। रिजल्ट तो रिवाइज होगा, ये बात बिल्कुल है, ठीक है, कुछ एक नंबर, एक नंबर या दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। और जिन साथियों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, ठीक है ना, उनको मैं बता दूं वो अब सीटी की तैयारी में लग जाओ, ठीक है ना, वो अब सीटी की तैयारी में लग जाओ, साथ साथ में क्या है सीटी की तैयारी करो और साथ में डेली का क्या है अपना Technical पार्ट भी पढ़ते रहो, ठीक है। तो किसी के बहकाव में आने की किसी को कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट क्या है आप अपनी तैयारी पर लगो, ठीक है। जिन बच्चों का सिलेक्शन हो गया है उनको चिंता करने वाली बात है नहीं है, ठीक है। आप क्या है थोड़ा सा बस इंतज़ार करो, लेकिन आपको भी एक राय है, जिन बच्चों का सिलेक्शन भी हो गया है वो भी अपनी तैयारी रेगुलर रखें, ठीक है ना, ये भी एक राय है आप सभी के लिए, तैयारी अपनी रेगुलर रखें ताकि आगे कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो सभी के लिए ये जो अपडेट थी मैंने आप सभी को बता दी है, ठीक है। काफ़ी साथी इसका वेट भी कर रहे थे, तो बिल्कुल जो भी जानकारी थी मेरे अनुसार मैंने आपको दे दी है, ठीक है। बाकी आपको अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं next. Thank you very much.